हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूँ। ये वीडियो मुझे कल ही पता चला कि ये ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही है और लोगों को नहीं पता है कि आपका डेटा है वो अब सिक्योर नहीं है। आपका डेटा हर एप्लीकेशन से आपका जो डेटा है वो चुराया जा रहा है। जैसा कि कल मैंने नोटिस किया कि जो मेरा इंस्टाग्राम है वो मैं जितनी भी एप्लीकेशन वगैरह रन कराता हूँ या चलाता हूँ उन सबका एक्सेस लेता है और उनका जो डेटा है वो आगे थर्ड पार्टियों को सेल करता है। जी हाँ दोस्तों, आपका जो डेटा है वो अब सेफ नहीं रहा। अगर आप भी इंस्टाग्राम चलाते हो तो आप ये चीज़ देख लीजिए, ये वीडियो देख लीजिए। इस चीज़ में मैं सारा सब कुछ आपको क्लियर करने वाला हूँ और आपको सेफ रहने के तरीके भी बताने वाला हूँ। अगर आप इंस्टाग्राम सेफली यूज़ करना चाहते हो, आप बचना चाहते हो अपना डेटा चोरी नहीं होने से, अगर चोरी होगा तो फिर आप बिल्कुल भी सेफ नहीं रहेंगे। कल को आपको समस्या भी आ सकती है आपको डेटा को लेकर। तो चलिए बात कर लेते हैं किस तरीके से आपको सिक्योर रहना है, क्या क्या प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है, कौन कौन सा डेटा आपका जो है वो लीक हो रहा है। तो बात कर लेते हैं इस वीडियो में, सारा मैं सब कुछ दिखाने वाला हूँ लाइव और सब कुछ बताने वाला हूँ। तो ये चीज़ आपको नोटिस कर लेना है और आप भी अगर इस चीज़ से जूझ रहे हो तो मैं इसमें आपको सॉल्यूशन भी बताने वाला हूँ। अगर इंस्टाग्राम आपका चलाना काम है, जो आपका डेटा है उसको ज़रूर आप सिक्योर कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और मैं मोबाइल स्क्रीन को आपको साइड में शो कर रहा हूँ, वहाँ पे सारी चीज़ें आपके साथ मेंशन करने वाला हूँ, सब कुछ दिखाने वाला हूँ। तो कैसे आप सिक्योर रह सकते हो, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सिक्योर नहीं रहते हो तो आपका डेटा ऐसी जगह लीक हो जाएगा जो आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको हो सकता है आगे मुसीबत झेलने को मिल सकती है, दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ही होने वाला है, जो भी इंस्टाग्राम चला रहा है उन सभी के लिए ये वीडियो होने वाला है। अब कौन सा डेटा आपका चोरी हो रहा है वो सारी बात करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे मोबाइल ले लेता हूँ और मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं, बात करते हैं किस तरीके से आपका जो डेटा है वो चोरी हो रहा है। तो मैं यहाँ पे अपना इंस्टाग्राम ओपन करके और सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से सब कुछ हो रहा है, क्या क्या कांड हो रहे हैं जो इंस्टाग्राम पे हैं वो। तो यहाँ पे मैं फ़ोन की स्क्रीन ऑन कर लेता हूँ। ओके, अब साइड में आप देख पा रहे हो जो स्क्रीन है वो ऑन हो चुकी है। अब बात करते हैं तो मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम ओपन कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे इंस्टाग्राम ओपन कर ली है और आपको जाना है सेटिंग्स में। जैसे ही आप प्रोफाइल में जाओगे तो प्रोफाइल के आगे यहाँ पे आप साइड में देख पा रहे हो थ्री लाइंस का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इस पे आपको सिंपली टैप करना है। टैप करने के बाद में आपको अकाउंट सेंटर का एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि यहाँ पे है। तो यहाँ पे अकाउंट सेंटर पे देखना है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो इस पे क्लिक करने के बाद में इस पर क्लिक करने के बाद में इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब आपको क्या, कहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाना है योर इंफॉर्मेशन एंड परमिशंस, इस पे आपको चले जाना है। तो यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ, ये देखिए, तो यहाँ पे आपको चले जाना है। जैसे ही इस पे जाओगे तो आपको फिर जाना है your activity of Meta technology, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ओके, तो यहाँ पे आने के बाद में आपको रिसेंट एक्टिविटी यहाँ पे दिखाई दे रही है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो सबसे बड़ा कारण यही है, यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपका कौन-कौन सा डेटा लीक हो रहा है और क्या-क्या यहाँ पे कौन-कौन सी एप्लीकेशन को ये एक्सेस कर रहा है इंस्टाग्राम, जो कि आप सोच नहीं सकते। देखिए यहाँ पे मैं पेटीएम वगैरह यूज़ करता हूँ, पेटीएम का यहाँ पे एक्सेस कर रहा है। यहाँ पे ये देखिए 24 यहाँ पे बार एक्सेस किया है इसने। और यहाँ पे देखिए जितने भी मैं एप्लीकेशंस वगैरह, पेटीएम वगैरह जो पेमेंट के एप्लीकेशंस वगैरह हैं वो रन कराता हूँ, वो सारी एक्सेस करता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो जितनी भी मैं एप्लीकेशंस रन कर रहा हूँ सबका डेटा यहाँ पे चोरी हो रहा है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप अगर देख रहे हो तो आप यहाँ पे संभल जाइए, आपका जो डेटा है वो बिल्कुल भी सिक्योर नहीं है। जो इंस्टाग्राम को लेकर है वो बिल्कुल भी सिक्योर नहीं है। आपका जो डेटा है वो आसानी से चुराया जा रहा है और आप लोगों को पता भी नहीं है। ये चीज़ यहाँ अगर आपको पहले पता था तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, और आपको पहले नहीं पता था तो प्लीज़ दोस्तों यहाँ पे मुझे आप बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपको भी ये हेल्पफुल लगा या नहीं लगा, और आपको ये पहले पता था या नहीं पता आपका जो एक्टिविटी है वो आपकी शेयर हो रही है इंस्टाग्राम पे। तो आप इसके विरुद्ध यहाँ पे आप जाके और इसको बंद भी कर सकते हो। वो सारा सब कुछ मैं इस वीडियो में ही कंफर्म करने वाला हूँ, सारा सब कुछ आपको यहाँ पे वीडियो में क्लियर करूंगा। तो इंस्टाग्राम का जो मतलब और जो एप्लीकेशन है उन सब का ये डेटा चुरा रहा है। तो यहाँ पे ये बहुत गलत बात है, जो इंस्टाग्राम है इसको ये चीज़ बंद करनी चाहिए। जो मतलब आप पेमेंट वगैरह करते हो उस एप्लीकेशन का भी यहाँ पे डेटा जो है वो एक्सेस किया जा रहा है, कैसे ना कैसे इनडायरेक्ट ये एक्सेस हो रहा है। तो यहाँ पे मैं सारी एप्लीकेशंस आप यहाँ पे देख रहे, देख रहे हो, स्क्रॉल कर रहा हूँ कितनी एप्लीकेशंस है जो यहाँ पे मेरी जो है एक्सेस की जा रही है। अब इससे बचने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे सबसे पहले तो क्लियर करना होगा। तो क्लियर पे क्लिक करके यहाँ पे क्लियर पे कर देना है और यहाँ पे क्लियर प्राइवेसी एक्टिविटी इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो जितना भी आपका जो, जो डेटा एक्सेस कर रहा है वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे क्लियर हो चुका है। ओके, तो जैसे ही आप क्लियर कर दोगे, क्लियर करने के बाद में आप देख रहे हो इस तरीके से यहाँ से सारी एक्टिविटीज़ हट जाएगी, लेकिन यहाँ पे बंद नहीं हुई है। जो आपकी क्लियर मतलब जो एक्टिविटीज़ थी वो क्लियर हुई है अब, लेकिन आगे ना हो इसको आप कैसे कर सकते हो वो सारी चीज़ बात करेंगे। तो यहाँ पे बैक आने के बाद में आपको नीचे यहाँ पे दिखाई दे रहा है मैनेज फीचर्स एक्टिविटी, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको डिस्कनेक्ट कर देना है फीचर एक्टिविटी को। तो ये आप इस पे क्लिक कर दीजिए, जैसा कि अभी ऊपर वाले पे है तो यहाँ पे आपको नीचे वाले पे क्लिक करके यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, तो फ्यूचर एक्टिविटी पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हो तो आपका ये डिस्कनेक्ट हो चुका है। ये देखिए, आप दोबारा जाके यहाँ पे देख सकते हो। तो अब जो आप तो अब जो आपकी एक्टिविटी है वो यहाँ पे ट्रैक नहीं की जाएगी, आपका जो डेटा है वो नहीं लिया जाएगा। तो ये मैं आपको दोस्तों बताना चाहता हूँ कि आपको अवेयर रहने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। इंस्टाग्राम लोग बाग ऐसे चला रहे हैं जैसे लोगों को कुछ भी नहीं पता है, ओनली इंस्टाग्राम से मतलब होता है, डेटा से उनको कोई भी मतलब नहीं होता है। लेकिन आपको मैं बता देता हूँ, डेटा को लेकर कई लोग ऐसी जगह फंस चुके हैं जो अभी वापस आना भी उनका मुश्किल हो जाता है, काफ़ी ऐसी मुसीबत में पड़ जाते हैं। लेकिन मैं आपको पहले से अवेयर कर रहा हूँ, आपकी जो इंस्टाग्राम आईडी है उसको ओपन करके जो मैंने प्रोसेस बताई है उस तरीके से आप इसको डीएक्टिवेट कर दीजिए, नहीं तो आप भी खतरे में पड़ सकते हो और जो आपके डेटा है वो लीक हो सकते हैं। और भी कोई ऐसी एप्लीकेशंस होगी जो आपका डेटा लीक कर रही है, उस पर भी मैं वीडियोस लाने वाला हूँ। लेकिन ये जो वीडियो है वो आपके काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लेकिन जो ये इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, आपको पता था या नहीं पता, वो चीज़ भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो I hope आपकी आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक से जरूर कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी को ये नॉलेज मिल पाए। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।